दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने मोबाइल में फेसबुक ऐप को कैसे यूज़ कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी जानना चाहते हो कि फेसबुक को हम अपने मोबाइल में कैसे चलाएं तो आज के इस वीडियो में आपको फेसबुक के बारे में A to Z complete details में आपको बताने वाला हूँ। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको अपने मोबाइल में प्ले स्टोर से फेसबुक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। सिंपली प्ले स्टोर में फेसबुक सर्च करना है और प्ले स्टोर से आप बड़ी आसानी से फेसबुक ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। उसके बाद सिंपली आपको फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन करना है। और गाइस फेसबुक क्या है ये तो आपको पता ही होगा। फेसबुक जो है एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है जहां पर आप अपनी प्रोफाइल बना करके उसमें अपनी फ़ोटोज़, वीडियोज़, रील्स वगैरह अपलोड कर सकते हो और यहाँ पर आप जो है अपनी फ्रेंड लिस्ट बना सकते हो। तो सबसे पहले दोस्तों फेसबुक पर आपको अपना अकाउंट बनाने के लिए यहाँ पर आपको क्रिएट न्यू अकाउंट का ऑप्शन मिल रहा है। अगर आपने ऑलरेडी अकाउंट बना करके रखा है तो यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर या फिर ईमेल आईडी और यहाँ पर पासवर्ड डालने के बाद लॉगिन पर क्लिक करते ही आपका फेसबुक लॉगिन हो जाएगा। फिलहाल यहाँ पर मैं जो है फेसबुक का नया अकाउंट क्रिएट कर लेता हूँ। जैसे ही दोस्तों आप क्रिएट न्यू अकाउंट ऑप्शन पर क्लिक करोगे, इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जो है गेट स्टार्टेड का ऑप्शन शो करेगा।
हम इस ऑडियो से आपकी मदद करेंगे।
सिंपली आपको गेट स्टार्टेड पर क्लिक करना है। सबसे पहले आपको अपना फर्स्ट नेम डालना है, इसके बाद लास्ट नेम डालने के बाद आपको नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करना है। जिस भी नेम से आप अकाउंट बना रहे हो यहाँ पर अपना फर्स्ट नेम लास्ट नेम डालने के बाद जैसे ही आप नेक्स्ट पर क्लिक करोगे और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आपकी जो भी डेट ऑफ बर्थ है यहाँ पर आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ चूज़ कर लेना है। डेट, मंथ और ईयर सेलेक्ट करने के बाद आपको सेट ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद सिंपली आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको जेंडर चूज़ करना है। यहाँ पर जेंडर सेलेक्ट करने के बाद जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करोगे, इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालने का ऑप्शन मिल जाएगा। अगर आप जो है मोबाइल नंबर से फेसबुक आईडी बनाना चाहते हो तो अपना मोबाइल नंबर डाल सकते हो। अगर आप ईमेल आईडी से साइनअप करना चाहते हो तो साइनअप विथ ईमेल पर क्लिक करके अपनी ईमेल आईडी से भी साइनअप कर सकते हो। फिलहाल मैं मोबाइल नंबर डाल करके नेक्स्ट ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड क्रिएट करने का ऑप्शन मिल जाएगा। जो भी पासवर्ड आपको याद रहे आपको अपना स्ट्रॉन्ग पासवर्ड सेट करना है। और गाइस यहाँ पर आपको सिक्स लेटर का आपको जो है अपना पासवर्ड बनाना है, जिसमें गाइस आप कुछ नंबर कैपिटल और स्मॉल लेटर और इसके बाद कुछ नंबर ऐड करके अपना स्ट्रॉन्ग पासवर्ड टाइप करने के बाद सिंपली आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको I agree option पर आपको सिंपली क्लिक करना है। और इसके बाद दोस्तों आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा और यहाँ पर ओटीपी डालने के बाद जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करोगे ओटीपी आपका ऑटोमेटिकली वेरीफाई हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों आपको अपनी फेसबुक आईडी पर आपको जो है प्रोफाइल फ़ोटो सेट करने का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर अगर आप बाद में प्रोफाइल फ़ोटो सेट करना चाहते हो तो इसे आप स्किप कर सकते हो और अगर आप अभी प्रोफाइल फ़ोटो ऐड करना चाहते हो तो यहाँ पर ऐड पिक्चर वाले ऑप्शन पर आपको सिंपली क्लिक करना है। इसके बाद चूज़ फ्रॉम गैलरी वाले ऑप्शन पर जैसे आप क्लिक करोगे, इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपकी मोबाइल की गैलरी ओपन हो जाएगी। जिस भी प्रोफाइल फ़ोटो को सेट करना है यहाँ से आप फ़ोटो सेलेक्ट कर सकते हो।
तो गाइज़ मैंने यहाँ पर फ़ोटो सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद सिंपली यहाँ पर आपको डन ऑप्शन पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करते ही आपका प्रोफाइल फ़ोटो आपकी फेसबुक प्रोफाइल पर सेट हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ टाइम वेट करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे नीचे की ओर not now option पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको स्किप पर यहाँ पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों ऐड योर फ्रेंड्स का ऑप्शन शो कराए। यहाँ पर आपको फ्रेंड लिस्ट शो करेगी। उनमें से गाइस अगर आप किसी भी फ्रेंड को अपनी फ्रेंड लिस्ट में ऐड करना चाहते हो तो यहाँ से इन्हें आप सेलेक्ट कर सकते हो, अदरवाइज़ यहाँ से इसे आप स्किप भी कर सकते हो। यहाँ पर आपको स्किप का भी ऑप्शन मिल जाता है। इस पर क्लिक करने के बाद इन्हें आप स्किप कर सकते हो। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जो है follow popular profile in your area, यहाँ पर आप जो है पॉपुलर प्रोफाइल अगर आप फॉलो करना चाहते हो तो यहाँ से आप कर सकते हो, अदरवाइज़ यहाँ से आप इसे आप डन कर सकते हो। इसके बाद दोस्तों आपकी फेसबुक आईडी यहाँ पर ओपन हो जाएगी। सेव your login info, अगर आपकी जो लॉगिन आपने पासवर्ड डाला उसे अगर आप सेव रखना चाहते हो जिससे कि आपका डायरेक्टली फेसबुक ओपन हो जाए तो इसे आप सेव कर सकते हो। इसके बाद दोस्तों आपका फेसबुक आईडी इस तरीके से आपका ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर आपको सबसे पहले करना क्या है, यहाँ पर आप देखते हो ऊपर की ओर थ्री लाइन का ऑप्शन शो करा है। इस पर जैसे आप क्लिक करोगे दोस्तों यहाँ पर आपको अपनी प्रोफाइल शो करेगी। यहाँ पर आप देखते हो मेरी प्रोफाइल यहाँ पर शो करी है। आपने प्रोफाइल फ़ोटो ऐड नहीं करा तो यहाँ से फिर से आप जो है प्रोफाइल फ़ोटो यहाँ से ऐड कर सकते हो। सिंपली यहाँ पर आपको जो इस फोटो पर क्लिक करके अपना प्रोफाइल फ़ोटो यहाँ पर आप डाल सकते हो। इसके बाद दोस्तों अगर आप फेसबुक का कवर फ़ोटो ऐड करना चाहते हो तो ऐड कवर फ़ोटो पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर अपलोड फ़ोटो पर क्लिक करके गैलरी में से आप अपना जो है कवर फ़ोटो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हो। जो भी कवर फ़ोटो यहाँ पर आपको डालना है उसे आप सेलेक्ट कर सकते हो। इसके बाद आपको डन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपका कवर फ़ोटो सेट हो जाएगा और इस तरीके से गाइस आप देख सकते हो कवर फोटो भी यहाँ पर सेट हो चुका है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एडिट प्रोफाइल का ऑप्शन मिलता है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप अपनी प्रोफाइल को एडिट कर सकते हो, प्रोफाइल फोटो चेंज कर सकते हो, अवतार क्रिएट कर सकते हो। इसके बाद बायो का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से अपनी फेसबुक पर आप बायो डाल सकते हो। तो यहाँ पर ऐड पर क्लिक करके मैं जो है यहाँ पर अपना बायो ऐड कर लेता हूँ। तो इस तरीके से यहाँ पर आप बायो डाल करके इसे आप सेव कर सकते हो। इसके बाद आपको डिटेल्स में यहाँ पर अगर आप जो अपनी डिटेल्स ऐड करना चाहते हो, अपनी करंट सिटी ऐड करना चाहते हो तो यहाँ पर ऐड पर क्लिक करके अपनी जो है करंट सिटी यहाँ पर ऐड कर सकते हो, अपना वर्क यहाँ पर ऐड कर सकते हो, एजुकेशन अगर आपको ऐड करना है तो वो आप सिलेक्ट कर सकते हो, अपनी करंट सिटी, होम टाउन और रिलेशनशिप यहाँ पर जो है स्टेटस आप सेव कर सकते हो। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे की ओर आने के बाद यहाँ पर अपनी हॉबीज़, फीचर्स, इसके बाद लिंक्स वगैरह कोई डालना चाहता है तो उसे आप डाल सकते हो। एडिट योर अबाउट इन्फो पर क्लिक करने के बाद यहाँ से अपनी पर्सनल इन्फो जो होती है वो यहाँ पर आप एडिट कर सकते हो, जहाँ पर अपनी कॉन्टैक्ट इन्फो वगैरह आप जो है सेट कर सकते हो। अगर आप मोबाइल नंबर वगैरह यहाँ पर शो करा तो अगर आप उसे हाइड करना चाहते हो तो ओनली मी आप चूज़ कर सकते हो। यहाँ पर आप देख सकते हो जो भी आपको सेटिंग्स आपको चेंजेस करना है सिंपली जैसे कॉन्टैक्ट इन्फो में अगर आपको चेंजेस करना है तो एडिट पर क्लिक करेंगे। बेसिक इन्फो में अगर आपको चेंजेस करना है तो एडिट पर क्लिक करके आप चेंजेस कर सकते हो। इसके बाद यहाँ पर आपको बहुत सारे फीचर्स आपको मिल जाते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पर अपनी प्रोफाइल की पूरी एडिटिंग एडिट कर सकते हो।
इसके बाद दोस्तों प्रोफाइल की यहाँ पर बात कंप्लीट हो चुकी है। अब गाइस आपको होम पेज होम ऑप्शन पर क्लिक करना। होम पर क्लिक करने के बाद दोस्तों इस तरीके से फेसबुक एप्लीकेशन शो करेगा, जहाँ पर स्क्रॉल करने के बाद आपको पोस्ट वगैरह शो करेगा। अगर आपको किसी पोस्ट को लाइक करना है तो यहाँ से लाइक कर सकते हो, यहाँ से कमेंट और यहाँ से आप शेयर कर सकते हो। इसके बाद दोस्तों यहाँ से थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद यहाँ से पोस्ट को आप शेयर वगैरह यहाँ पर आप कर सकते हो। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर इस तरीके से स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर आपको जो है रील्स का भी ऑप्शन मिलता है और ऊपर की ओर भी आपको रील्स का ऑप्शन मिलता है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आप जो है फेसबुक रील यहाँ पर आप देख सकते हो। यहाँ पर आप देख सकते हो स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर आप फेसबुक रील को देख सकते हैं, रील को लाइक कर सकते हो, कमेंट और शेयर कर सकते हो। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर व्हाट्सअप का भी ऑप्शन मिलता है, यहाँ से आप व्हाट्सअप पर भी रील को शेयर कर सकते हो। तो इस तरीके से आप फेसबुक रील को भी यूज़ कर सकते हो। इसके बाद यहाँ पर इस आइकन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों अगर आपको कोई फ्रेंड रिक्वेस्ट सेंड करता है तो यहाँ पर फ्रेंड रिक्वेस्ट में आपको रिक्वेस्ट शो करेगी। Your friend में आपको अपनी फ्रेंड लिस्ट शो करेगी, आपके कौन कौन से फ्रेंड्स है वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर सजेशन में आईडी शो करेगी, अगर आप उन्हें फॉलो करना चाहते हो, फ्रेंड बनाना चाहते हो तो यहाँ से आप ऐड फ्रेंड पर क्लिक करके उनके पास रिक्वेस्ट चली जाएगी। जब वो रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करेंगे तो वो आपके फ्रेंड लिस्ट में ऐड हो जाएंगे। यहाँ से आप फ्रेंड को ऐड कर सकते हो। इसके बाद दोस्तों बात आती है यहाँ पर आप देख सकते हो नोटिफिकेशन, इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से गाइज आपको जो भी नोटिफिकेशन मिलेगी वो यहाँ पर शो करेगी। इसके बाद गाइज यहाँ पर सर्च बार का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से गाइज अगर आपको किसी फ्रेंड की आईडी सर्च करनी है, जैसे गाइज मैं यहाँ पर एक आईडी को सर्च कर लेता हूँ। अगर आपको कोई भी आईडी सर्च करनी है तो उसका नेम आपको डालना है। इसके बाद उनकी आईडी यहाँ पर शो करेगी। तो इस तरीके से आप किसी की भी आईडी को यहाँ पर जो है ऐड कर सकते हो, उन्हें जो है फ्रेंड लिस्ट में ऐड कर सकते हो। यहाँ पर आप देख सकते हो पीपल पर क्लिक करने के बाद इस नेम से जितनी भी आईडी है वो सभी शो करेगी। अगर उनको फॉलो करना, फ्रेंड बनाना, तो यहाँ पर गाइज आप देख सकते हो ऐड फ्रेंड का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक करते हैं उनके पास रिक्वेस्ट चली जाएगी। जब भी वो एक्सेप्ट करेंगे आपकी फ्रेंड लिस्ट में ऐड हो जाएंगे। तो इस तरीके से यहाँ पर आप जो है किसी फ्रेंड के आई किसी की भी आईडी सर्च कर सकते हो, ग्रुप वगैरह पेजेस वगैरह यहाँ पर आप सर्च कर सकते हो। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप जो है आप देख सकते हो यहाँ पर आपको ऊपर की और मैसेज का आइकन शो करा है, इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ से आप जो है मैसेज कर सकते हो, किसी से साथ भी आप चैट कर सकते हो। जैसे गाइस यहाँ पर मैं जो एक प्रोफाइल चूज़ कर लेता हूँ। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप जिसके साथ चैट करना चाहते हो उनकी आईडी शो करेगी। यहाँ पर गाइस उनसे आप जो है जो भी ऑनलाइन रहेंगे वो यहाँ पर आप शो करेंगे और यहाँ पर उन उनकी आईडी पर क्लिक करके दोस्तों यहाँ से आप उन्हें मैसेज कर सकते हो, फोटो वीडियो सेंड कर सकते हो, ऑडियो सेंड कर सकते हो और इस तरीके से उनसे आप चैट कर सकते हो। अगर उनसे वीडियो कॉल करना तो यहाँ से वॉइस कॉल और वीडियो कॉल भी यहाँ पर आप कर सकते हो। तो ये सारे फीचर्स आपको देखने को मिल जाते हैं जिनके साथ आपको चैट करना, यहाँ से आप, आप जो है किसी के साथ भी अपने फ्रेंड के साथ चैट कर सकते हो। तो इस तरीके से दोस्तों ये सारे फीचर्स आपको देखने को मिल जाते हैं। अब अगर बात करें यहाँ पर फेसबुक पर पोस्ट करने की, तो अब गाइस यहाँ पर प्लस का ऑप्शन दिख रहा है। सिंपली जैसे आप इस पर क्लिक करोगे, इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों जो भी आपको पोस्ट करनी है यहाँ पर पब्लिक, फ्रेंड्स और फ्रेंड्स एक्सेप्ट का ऑप्शन आपको मिल रहा है। तो यहाँ पर हम जो है पब्लिक करेंगे और आपको डन पर क्लिक करना है। पब्लिक पर क्लिक करने के बाद ये पोस्ट सभी जो है देख पाएंगे। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर आपको फ़ोटो अपलोड करने के लिए यहाँ पर आप देखते हो आपको नीचे की ओर एक फ़ोटो ऑप्शन शो करा है।
अगर आप जो है यहाँ पर नीचे की ओर भी बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। अगर आपको पोस्ट करनी है तो पोस्ट सेलेक्ट करेंगे, अगर आपको स्टोरी डालनी है तो स्टोरी चूज़ करेंगे, रील्स अपलोड करनी है तो रील चूज़ करेंगे। हम जो यहाँ पर पोस्ट डाल करके आपको दिखा लेते हैं। गैलरी पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको फ़ोटो सेलेक्ट करना है, जिस भी फोटो को आपको अपलोड करना है। तो मैंने फ़ोटो सेलेक्ट कर दिया है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जो है ऊपर की ओर बहुत सारे ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। और यहाँ पर गाइज आपको जो है अपने फ़ोटो के बारे में अगर आप कुछ लिखना चाहते हो तो यहाँ से आप टाइप कर सकते हो। इसके बाद गाइज आपको जो है नीचे की ओर ये एरो का ऑप्शन आपको शो करेगा। यहाँ पर ऊपर की ओर पोस्ट वाले ऑप्शन पर सिंपली आपको क्लिक करना है। जैसे आप पोस्ट पर क्लिक करोगे तो आपकी फ़ोटो जो है फेसबुक पर अपलोड होना स्टार्ट हो जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हो पोस्टिंग शो करा है, हमारी फ़ोटो यहाँ पर फेसबुक पर अपलोड हो चुकी है। इसके बाद लाइक कमेंट वगैरह यहाँ पर आपको शो करेगी। कमेंट पर क्लिक करने के बाद सारी कमेंट आप पढ़ सकते हो। इस तरीके से फ़ोटो पोस्ट कर सकते हो। अगर आपको स्टोरी वगैरह डालनी है तो यहाँ पर गाइस आप देख सकते हो प्रोफाइल आप देख सकते हो, या फिर यहाँ पर क्रिएट स्टोरी का ऑप्शन दिख रहा है। क्रिएट स्टोरी पर क्लिक करके यहाँ से अपनी फेसबुक पर स्टोरी डालना चाहते हो तो स्टोरी भी डाल सकते हो। सबसे पहले तो दोस्तों यहाँ पर आपको एक फ़ोटो सेलेक्ट करना होगा, जिस भी फ़ोटो पर आप, आप जो है सॉन्ग डाल करके स्टोरी लगाना चाहते हो तो यहाँ से आप फ़ोटो सेलेक्ट कर सकते हो। फिलहाल मैं यहाँ पर इस वाली फ़ोटो को सेलेक्ट कर लेता हूँ। फ़ोटो सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जो है सॉन्ग ऐड करने के लिए यहाँ पर आप देख सकते हो म्यूज़िक का ऑप्शन दिख रहा है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आप जो है अपनी स्टोरी के लिए कोई भी म्यूज़िक यहाँ पर ऐड कर सकते हो। आप जो कोई भी सॉन्ग यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हो, इसको कहीं पर भी आप एडजस्ट कर सकते हो। तो इस तरीके से आप म्यूज़िक ऐड कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर टेक्स्ट डाल सकते हो, स्टिकर्स वगैरह आपको इफेक्ट बहुत सारे ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। अगर आपको टैग करना है तो यहाँ से आप किसी को भी टैग कर सकते हो। इसके बाद आपको जो है शेयर ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों फेसबुक पर आपकी स्टोरी यहाँ पर पोस्ट हो जाएगी। आप देख सकते हो स्टोरी पोस्ट होना स्टार्ट हो चुकी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो स्टोरी आपकी पोस्ट हो जाएगी। इसके बाद दोस्तों अगर आपको रील अपलोड करनी है तो इसके लिए दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पर प्लस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद नीचे की ओर आपको रील्स का ऑप्शन शो करेगा। जैसे आप रील पर क्लिक करोगे इसके बाद गैलरी में से आपकी जो भी रील अपलोड करना है, जो भी वीडियो आपको अपलोड करना है, यहाँ से आपको उसे सेलेक्ट कर लेना है। तो फिलहाल यहाँ पर हम जो एक वीडियो को चूज़ करेंगे तो इस वाले वीडियो को मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर अगर आप जो ऑडियो ऐड करना चाहते हो वो कर सकते हो, टेक्स्ट डाल सकते हो, स्टिकर से सेव का भी ऑप्शन आपको मिल जाता है। अगर आप जो क्लिप कट वगैरह करना चाहते हो तो यहाँ से आप एडिट कर सकते हो। मैंने यहाँ पर सब एडिट करके रखा है तो हम नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर कुछ लिखना चाहते हो तो यहाँ पर आप टाइप कर सकते हो। आपको जो अपनी टॉपिक आपको लिख लेना, वीडियो किस बारे में यहाँ पर आपको लिख लेना है। इसके बाद यहाँ से अगर आप प्राइवेट पब्लिक रखना चाहते हो तो वो चूज़ कर सकते हो। इसके बाद पोस्ट पर क्लिक करेंगे और दोस्तों आपकी रील्स भी यहाँ पर अपलोड हो जाएगी। तो इस तरीके से दोस्तों आप फेसबुक एप्लीकेशन को आप अपने मोबाइल में यूज़ कर सकते हो। तो आप देख सकते हो इस तरीके से फेसबुक आप अपने मोबाइल में चला सकते हो। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।